ये जो चूना है ना, आपके रीड की हड़ी में कहीं कोई तकलीफ आ जाए जैसे कई बार रीड की हड़ी का जो लंबर रीजन है इसमें गैप आ जाता है L1, L2, L3, L4 के बीच में गैप आ जाता है इसको ठीक करने की ताकत चूने में ही है चूना खाई कभी हड़ी क्रेक हो जाए तो हड़ी को जोड़ने की सबसे जादा ताकत चूने में चूना खाई एड़ी की दर्द है, पैर की एड़ी का दर्द है चूना खाई ये ठीक हो पंजों में दर्द है, चूना खाई ये ठीक हो आपके दात में अक्सर ठंडा गरम पानी लगता है तो आप चूना खा लीजे बिल्कुल ठीप हो जाए दात में कीले बहुत लगते हैं चूना खाई ये नहीं लगेंगे दात हिलते हैं कमजोर हैं चूना खाई ये मजबूत हो जाए ये एक चूना सब्तर बीमारियों में कामाता है सब्तर और ये ईश्वर में हमें सबसे ज़्यादा दिया है सब्तर बीमारियों में कामाता है आप कभी भी इसको याद रखिए मैं सब को यही कहता रहता हूँ कि आप चूना खाईए चूना लगाईए मत कभी किसी